हेलो बच्चों, हमारे चैनल पर आपका स्वागत है। तो देखिए, इस वीडियो में मैं आपको प्रतिभा पर्व मूल्यांकन वर्कशीट 2021 से 22 का जो आपको प्रोजेक्ट कार्य मिला है, जो आपको घर से करके देना है, ठीक है ना। विषय संस्कृत का ये आपका पूरा वर्कशीट प्रोजेक्ट कार्य है, विषय संस्कृत का कक्षा छठवीं वालों का, ठीक है। तो कक्षा छठवीं वाले इसको आप अच्छे से देख लें और इसी के आधार पर जो मैं आपको बताते जा रहा हूँ, जिस जैसे जैसे उसी प्रकार से आपको अपनी वर्कशीट कंप्लीट करना है, ठीक है। देखिए खंड बा है और इसके अलावा अगर आप हिंदी का या फिर अदर सब्जेक्ट का भी अगर आप वर्कशीट देखना चाहते हैं, उनको भी अगर आप सॉल्व करना चाहते हैं तो मैंने वीडियो डाल दी है, अपलोड कर दी है। तो अगर चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लें, साथ में बेल आइकन को भी प्रेस कर दें ताकि जो भी मैं वीडियो अपलोड करूं उसका नोटिफिकेशन आपको तुरंत मिल जाए, ठीक है। और इसके अलावा अगर आप देखना चाहते हैं तो आप डिस्क्रिप्शन में लिंक दी हुई है, वहां से आप देख सकते हैं, मैंने वहां पे अपलोड कर रखा है, ठीक है। तो आप हिंदी विषय का भी वहां से देख सकते हैं और अदर विषय का भी चाहिए तो आप कमेंट बॉक्स में बता सकते हैं और आपको जल्द ही प्रोवाइड कराई जाएगी। तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लें, ठीक है। तो ये आपका संस्कृत विषय का है प्रोजेक्ट कार्य, ठीक है, जो कि आपकी वर्कशीट है प्रतिभा पर्व मूल्यांकन वर्कशीट, वो आपकी प्रोजेक्ट कार्य, वो आपका संस्कृत विषय का है ये कक्षा छठवीं वालों का। तो मैं आपको यहाँ पे आप एक एक करके आपको बताते जा रहा हूँ, आप जैसे जैसे मैं आपको बताऊँगा आपको उसी प्रकार से आपको हल करना है, उसी प्रकार से आपको इसको भरना है, ठीक है। देखिए यहाँ पे आप अपना नाम लिख लें, यहाँ पे अपने पिता का नाम लिख लें, यहाँ पे शाला का नाम जहाँ पे आप पढ़ते हैं स्कूल का नाम, ठीक है। और यहाँ पे आप कक्षा लिख लेंगे, अपना कक्षा छठवीं है तो छठवीं लिख लेंगे, ठीक है। तो इस तरीके से आपको ये भर लेना है। इसके बाद देखिए अब हम अपना काम करते हैं, ठीक है, वर्कशीट भरना चालू करते हैं। तो देखिए यहाँ पे देखिए सबसे पहले तो आप देख लें यहाँ पे खंड बा है, ठीक है, इसको याद रखें खंड बा है ही। तो पहला प्रश्न देखिए क्या पढ़ा, जो यहाँ पे आपको बताया गया है वो आप एक एक करके देखिए। पंच भोज्य पदार्थानाम नामानि संस्कृतम लिखित्वा चित्र निर्माणम कुरुत। क्या करना है, पांच भोज्य पदार्थों के नाम संस्कृत में लिखकर चित्र बनाना है, ठीक है। हमें पांच भोज्य पदार्थों के नाम लिखना है संस्कृत में और उनकी बाजू में चित्र बनाना है, ठीक है। जैसे कि देखिए यहाँ पे एक चित्र बनाया है, यहाँ पे काय का बनाया है, गेहूं का चित्र बनाया है यहाँ पे, ठीक है, गेहूं का चित्र बनाया है। तो आपको भी यहाँ पे इस बॉक्स में गेहूं का चित्र बना देना है और यहाँ पे उसका नाम लिख देना है संस्कृत में। क्या बोल, क्या लिखते हैं, गेहूं, गेहूं क्या लिखेंगे, गोधूमः, ठीक है, गोधूमः। तो इस तरीके से आपको यहाँ पे बाजू में लिख देना है। तो ये हमारा एक तो हमने बना दिया, ऐसे हमें कितनी बनानी है, पांच बनानी है, ठीक है। तो अब हम देखिए इसके बाद दिखाते हैं हम आपको, ये आपका पहला हो गया। दूसरा देख लीजिए, दूसरा आप इस तरीके से लिख लीजिए। दूसरा ये आपने चित्र बना दिया, एक का बाजरा का है, ठीक है, ये बाजरा का आपने चित्र बना दिया यहाँ पे एक बॉक्स में और इसका नाम लिख दिया यहाँ पे।
प्रियंगु, ठीक है। तो प्रियंगु यहाँ पे किसको बोलते हैं? बाजरा को। तो बाजू में आपने बाजरा का नाम लिख दिया, यहाँ पे आप आपने चित्र बना दिया, ठीक है। तो इस तरीके से करना है। इसके बाद तीसरा देखिए, ये हमारा दूसरा हो गया। आप तीसरा देख लीजिए, तीसरा है, देखिए तीसरा चित्र जो बनाया आपने वो क्या का बनाया, वो तीसरे बॉक्स में आपने धान का चित्र बनाया, ठीक है। धान को इंग्लिश वो सॉरी संस्कृत में क्या बोलते हैं धान को? धान्यम, ठीक है। तो इस तरीके से बाजू में नाम लिख देना है। और चौथे नंबर पे आपने बनाया है उड़द, ठीक है, उड़द का। तो उड़द, उड़द समझते ना, ठीक है ना। तो उड़द का यहाँ पे आपने चित्र बना दिया, बाजू में यहाँ पे आपने नाम लिख दिया मासाह। उड़द को क्या बोलते हैं संस्कृत में? मासाह। और यहाँ पे आपने कोष्टक में उड़द लिख दिया। तो इस तरीके से आपको ये आपके चार हो गए। अब पांचवा देख लीजिए, पांचवे में पांचवा आपने जो चित्र बनाया है पांचवा देख लीजिए, ठीक है। ये आपने उड़द का बना दिया पांच। उसके बाद जो पांचवा है आपका, ये पांचवा क्या बनाया आपने? जौ का, जौ का, ठीक है। पांचवा आपने जौ का बनाया, तो आपने पांचवा जौ का चित्र बना दिया और यहाँ पे आपने उसका नाम लिख दिया यवाह। यवाह कोष्टक में आपने क्या लिख दिया? जौ, ठीक है। तो ये आपका हो गया, पहला क्वेश्चन पूरा हो गया। पांच आपको भोज्य पदार्थ के चित्र बनाने थे और उनके बाजू में संस्कृत में नाम लिखने थे, ये आपने कंप्लीट कर लिया। इसके बाद देखिए, इसके बाद हमारा नेक्स्ट जो दूसरा प्रश्न है, दूसरा प्रश्न देख लीजिए। दूसरा प्रश्न है हमारा पंच पक्षिणाम चित्रवल्याः निर्माणम, ठीक है ना, और संस्थाप्य तेषाम नामानि संस्कृत लिखा। अब वहाँ पे हमने भोज्य पदार्थों के नाम लिखे थे, यहाँ पे हमें पांच पक्षियों के नाम लिखने हैं और उनके चित्र बनाने हैं, ठीक है। तो देखिए यहाँ पे इस कोष्टक में आप एक, एक पक्षी का नाम बनाइए, पक्षी का चित्र बनाइए, बाजू में नाम लिख दीजिए। यहाँ पे काका लिखा है तो आपको यहाँ पे कौए का चित्र बना देना है यहाँ पे, ठीक है। यहाँ पे आपको कौए का चित्र बना देना है, ठीक है। और यहाँ पे आपने काका लिख दिया, कौए को क्या बोलते हैं? काका, ठीक है। इसके बाद दूसरा देख लीजिए आप, तो हमें इस तरीके से पांच लिखनी है, ठीक है। तो आप देख लीजिए यहाँ पे मैंने आपको सभी चित्र और उनके नाम दे, दे दिए हैं, बता दिए हैं। देखिए इस तो आपको इनको कर लेना है, ठीक है। बाजू में आपको जो आपका बॉक्स बना है, बॉक्स में आपको चित्र बना देना है, ठीक है, और उसके बाजू में उसका नाम लिख देना है। तो देखिए ये क्या है? खगा, तो आपको इसका चित्र बना देना है, नीचे आप उसका नाम, बाजू में उसका नाम लिख देंगे, ठीक है। यहाँ पे चटका है तो इसका आपको बाजू में चित्र बना देना है, बॉक्स में आपको चित्र बनाना है और बाजू में आप नाम लिख देंगे, ठीक है। इसी प्रकार से उल्लू का चित्र बना देंगे, उसका संस्कृत में नाम लिख देंगे बाजू में उल्लू का, ठीक है। इसी प्रकार से कौए का मैंने आपको बता ही दिया, चित्र नहीं बना वहाँ पे तो आप उसमें चित्र भी बना लेना और उसका नाम लिख लेना बाजू में। इस प्रकार से आप चार आप ये कर लेना, ठीक है। तो इस प्रकार से आपकी हो जाएंगे पूरे, ठीक है। आपका देखिए चार और ये आपका नीचे यहाँ पे मयूरहा का बना देंगे आप, ठीक है। सुकहा का बना देंगे, ठीक है। सुकहा किसको बोलते हैं? तोते को, ठीक है। और यहाँ पे बकहा बदक का बना देंगे, ठीक है। तो इस तरीके से आप सबके चित्र बना देंगे और उनके नाम भी लिख देंगे, ठीक है। तो ये यहाँ पे आपका खत्म होता है आपके दो प्रश्न, दोनों प्रश्न जो कि आपकी वर्कशीट में थे संस्कृत में, तो यहाँ पे आपको ये खत्म होते हैं। और अगर चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लें, साथ में बेल आइकन को ज़रूर प्रेस कर लें ताकि जो भी मैं वीडियो अपलोड करूं उसका नोटिफिकेशन आपको तुरंत मिल जाए। और अगर ये वीडियो आपको पसंद आई तो वीडियो को लाइक कर देना और अपने दोस्तों में भी शेयर कर देना, जो भी आपका व्हाट्सएप ग्रुप है आप वहां पे शेयर कर देना ताकि आपके दोस्तों को भी इसका लाभ मिल सके, ठीक है। और अगर आपको वीडियो पसंद है तो वीडियो को लाइक ज़रूर कर देना। Thank you.